Hello everyone, welcome to Genius Mentors. My name is Simran Sehgal. बच्चों आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे class 9th economics chapter 1 story of village Palampur. इस palampur village की स्टोरी के थ्रू बच्चों हम कुछ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में हमने अब तक सीखा। हमने सीखा कि बेसिकली 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, land, labour, physical capital and human capital. हमने लास्ट क्लास में लैंड, लेबर और कैपिटल अपने तीनों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। और जो हमारा remaining 1 factor of production है ह्यूमन कैपिटल, वो हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वो हमारा नेक्स्ट चैप्टर का टॉपिक है, उसमें हम डिटेल में ह्यूमन कैपिटल के बारे में सीखेंगे, ठीक है। तो अब तक हमने 3 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के बारे में बेसिकली पढ़ लिया, लैंड, लेबर एंड कैपिटल। हम इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करते हैं बच्चों। लास्ट क्लास में हमने कैपिटल के बारे में पढ़ा। सभी स्टूडेंट्स अपनी एनसीईआरटी बुक ओपन कर लो, उसमें से हम लाइन टू लाइन इस चैप्टर के सभी टॉपिक्स डिस्कस कर रहे हैं। आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, तो आप बुक ओपन कर लो। हमने लास्ट क्लास में कैपिटल के बारे में पढ़ा। हमने पढ़ा कि जो कैपिटल क्या है, capital is a third factor of production. हमारी प्रोडक्शन की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसमें से थर्ड रिक्वायरमेंट क्या होती है, कैपिटल। लैंड, लेबर आप पढ़ चुके हो, कैपिटल आपने लास्ट क्लास में पढ़ ली, जिसमें आपने ये देखा कि जो कैपिटल चाहिए होती है, मतलब कैपिटल का क्या मतलब होता है, कैपिटल मींस जो मनी हमें चाहिए। अगर हम प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उसमें प्रोडक्शन में जो कैपिटल एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, कैपिटल एक रिक्वायरमेंट है, तो वो क्या है कि उस प्रोडक्शन एक्टिविटीज को करने के लिए जो हमें पैसा चाहिए वो क्या है, वो कैपिटल है, ठीक है। अब जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं वो उस कैपिटल को कैसे अरेंज करते हैं, स्मॉल फार्मर्स कैपिटल को कैसे अरेंज करते हैं बच्चों, मनी बोरो करके। आपने लास्ट क्लास में एग्जाम्पल देखा था जिसमें हमने एक केस पढ़ा था, सविता एक स्मॉल फार्मर थी, उसने क्या किया, मनी अरेंज करने के लिए, मनी बोर अपनी बिजनेस के लिए जो प्रोडक्शन एक्टिविटीज वो कर रही है उसके लिए उसे जो भी कैपिटल चाहिए थी वो उसने क्या करी, बोरो करी। तेजपाल सिंह एक लार्ज फार्मर था जिससे उसने क्या करा, 3000 रुपीज बोरो किए, जिसपे उसे 24% का इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ा। यानी कि वो मनी बोरो तो करते हैं, साथ ही लार्ज अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट भी उन्हें पे करना पड़ता है, क्योंकि इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा होते हैं। तो वो या तो मनी बोरो कर लेते हैं मनी लेंडर्स से या बैंक से, या फिर जो ट्रेडर्स होते हैं उनसे जो इनपुट्स उन्होंने लेने होते हैं वो उधार पे ले लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मनी बोरो करके और large amount of interest pay करके वो कैपिटल रिक्वायर्ड इन फार्मिंग को अरेंज करते हैं, ठीक है। अब हम कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं कि जो लार्ज फार्मर्स होते हैं वो मनी को कैसे अरेंज करते हैं? जो कैपिटल रिक्वायर्ड होती है उसको लार्ज फार्मर्स कैसे अरेंज करते हैं? अब हमने ये पढ़ा था कि जो लार्ज फार्मर्स होते हैं उन्हें मनी बोरो करने की जरूरत नहीं पड़ती, उन्हें किसी से उधार लेने की जरूरत नहीं पड़ती जिस तरीके से स्मॉल फार्मर्स को पड़ती है, ठीक है, क्योंकि लार्ज फार्मर्स के पास अपनी सेविंग्स होती हैं। अब उनके पास सेविंग्स कैसे होती हैं? लार्ज फार्मर्स के पास सेविंग्स कैसे होती हैं बच्चों? क्योंकि लार्ज फार्मर्स के पास लैंड एरिया अंडर कल्टीवेशन ज्यादा होता है, more land area under cultivation किसके पास होता है? लार्ज फार्मर्स के पास। आपने देखा था नंबर ऑफ लार्ज फार्मर्स तो 15% है, लेकिन उनके पास 55% एरिया है जिस पे वो कल्टीवेशन करते हैं, ठीक है। तो यानी कि उनके पास लैंड एरिया अंडर कल्टीवेशन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा एरिया पे वो कल्टीवेशन कर पाते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो यील्ड होती है यानी कि जो प्रोडक्शन होती है वो ज्यादा होती है। प्रोडक्शन उनके पास ज्यादा होती है तो जो जितने भी प्रोडक्शन में से जो भी चीज उन्हें जरूरत, मींस जितनी भी वो प्रोडक्शन करते हैं उसमें से जितनी भी उनकी कंजम्पशन के लिए रिक्वायर्ड होती है वो अलग कर लेते हैं और जो रिमेनिंग होती है उसको सेल कर देते हैं। यानी कि जब प्रोडक्शन ज्यादा होगी तो कंजम्पशन के लिए तो फिक्स्ड, फिक्स्ड पोर्शन ही अलग करना है, जितनी ज्यादा प्रोडक्शन होगी सेल उतनी ही ज्यादा होगी, सेल ज्यादा होगी। अब उनकी सेल ज्यादा हो रही है तो ऑब्वियसली उनकी इनकम भी ज्यादा होगी। अब क्योंकि उनकी इनकम ज्यादा हो रही है तो उस ज्यादा इनकम में से उस ईयर की फार्मिंग के लिए जितना भी पैसा चाहिए वो अलग कर लेंगे और रिमेनिंग क्या करेंगे, या तो वो बैंक में डिपॉजिट करा देंगे या फिर वो सविता जैसे स्मॉल फार्मर्स को लार्ज अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट पे बोरो कर देंगे, मींस लैंड कर देंगे, ठीक है। और या फिर वो क्या करेंगे, अपना कोई भी ट्रैक्टर परचेज कर लेंगे या फिर एग्रीकल्चर से रिलेटेड अपना कोई इक्विपमेंट परचेज कर लेंगे। यानी कि हम कह सकते हैं कि लार्ज फार्मर्स को कहीं से भी मनी बोरो करने की नीड नहीं होती, उनके पास अपनी सेविंग्स होती हैं। उन सेविंग्स, अब सेविंग्स कैसे होती हैं ये तो आपको समझ में आ गया, क्योंकि कल्टीवेशन का लैंड एरिया ज्यादा है जिसकी वजह से ज्यादा प्रोडक्शन होती है, ज्यादा सेल होती है, इनकम ज्यादा है। इनकम ज्यादा है क्योंकि सेल करने से पैसा ज्यादा मिलेगा, इनकम ज्यादा है तो यानी कि उनके पास नेक्स्ट ईयर की फार्मिंग के लिए, नेक्स्ट ईयर की क्रॉप को ग्रो करने के लिए जो पैसा है वो उनके पास अलग से रखा हुआ है। तो यानी कि उनके पास अपनी अलग से सेविंग्स हैं, उन्हें बोरो करने की नीड नहीं होती, नो नीड टू बोरो।
ठीक है, समझ में आ गया आपको? तो यानी कि हमने ये देखा कि जो कैपिटल रिक्वायर्ड होती है प्रोडक्शन के लिए, कैपिटल जो रिक्वायर्ड होती है फार्मिंग के लिए, उन्हें स्मॉल फार्मर्स कैसे अरेंज करते हैं और लार्ज फार्मर कैसे अरेंज करते हैं। अब हमने ये देखा कि लार्ज फार्मर क्या करते हैं, ज्यादा प्रोडक्शन करके अपनी सरप्लस प्रोडक्शन को सेल कर देते हैं विलेजेस में, ट्रेडर्स को आगे सेल कर देते हैं। ठीक है, तो अब हम इसी कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ेंगे कि सरप्लस फार्म प्रोडक्ट्स को जो लार्ज फार्मर्स हैं वो किस तरीके से सेल करते हैं। ठीक है, और जो सेल करने से उन्हें पैसा मिलता है उसको वो किस किस तरीके से यूज करते हैं। अब हम यही कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। ये कॉन्सेप्ट डिस्कस करने के बाद ये हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट है फार्मिंग के अंदर। हम अब तक फार्मिंग से जुड़ी हुई सारी बातें पढ़ रहे हैं। palampur village के अंदर हम फार्मिंग से जुड़ी हुई, हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि बेसिकली कुछ ऑक्यूपेशन होते हैं जो कि palampur विलेजेस के लोगों के द्वारा अपनाए जाते हैं इनकम अर्न करने के लिए। हमने पढ़ा कि फार्मिंग जो है वो मेन ऑक्यूपेशन है वहां के लोगों का, यानी कि हमने अब तक जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े वो सभी फार्मिंग से रिलेटेड थे। ये कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद हम जो कॉन्सेप्ट आगे डिस्कस करेंगे वो सभी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज से रिलेटेड होंगे, क्योंकि हमने पढ़ा था लोग किस में एंगेज होते हैं, फार्मिंग में, देन कुछ तांगा वाला और जो बुलक कार्ट्स लेकर जा रहे होते हैं, तो यानी कि कुछ लोग ट्रांसपोर्ट में इन्वॉल्व होते हैं, कुछ क्या करते हैं स्मॉल स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग कर लेते हैं, कुछ स्मॉल स्मॉल शॉप्स ओपन कर लेते हैं। तो ये जो रिमेनिंग नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज हैं, मींस अदर देन एग्रीकल्चर जो काम है जो कि palampur विलेजेस के लोगों के द्वारा किए जाते हैं, इस कॉन्सेप्ट के बाद हम उन्हीं सभी एक्टिविटीज को डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्लियर? तो चलो हम देखते हैं कि किस तरीके से large farmer surplus farm products को सेल करते हैं। हम सपोज, सपोज कर रहे हैं कि farmers have produced wheat on their lands using three factors of production. Three factors of production का यूज करके फार्मर्स ने वीट की प्रोडक्शन करी। कौन कौन से three factors of production? One is land, second is labour and third is capital, जो आप अब तक पढ़ चुके हो। अब तक आपने इन तीन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट ही पढ़े हैं ना। ठीक है, the wheat is harvested and production is complete. Wheat harvested हो गई, यानी कि वीट की कटाई हो गई, वीट की जो क्रॉप है उसकी कटाई होगी, यानी कि प्रोडक्शन कंप्लीट हो गई। अब फार्मर्स क्या करेंगे उस वीट का, वो क्या करेंगे, what do the farmer do with the wheat? Wheat production से वो क्या करेंगे, they retain a part of the wheat for the family's consumption. Obviously जितनी भी प्रोडक्शन होती है उसमें से हम क्या करते हैं, अपने फैमिली कंजम्पशन के लिए कुछ अलग कर लेते हैं, और जो भी हमारी सरप्लस प्रोडक्शन होती है, इस सरप्लस वर्ड का क्या मीनिंग है, सरप्लस का यहाँ पर मीनिंग है कि जितनी भी प्रोडक्शन होती है उसमें से अपनी कंजम्पशन के लिए अलग रखने के बाद जो एक्स्ट्रा बचता है ना, जिसको हम सेल कर सकते हैं, वो होता है हमारा सरप्लस प्रोडक्शन। ठीक है, सरप्लस जो टोटल प्रोडक्शन होता है उसमें से कंजम्पशन के पर्पस के लिए अलग रखा जाता है प्रोडक्शन का पार्ट, एंड देन जो रिमेनिंग पार्ट होता है वो हमारी सरप्लस प्रोडक्शन कहलाती है और उस सरप्लस प्रोडक्शन को ही मार्केट में आगे सेल किया जाता है लार्ज फार्मर्स के द्वारा। ठीक है, समझ में आ रहा है? वो क्या करते हैं, वीट का, वीट की उन्होंने प्रोडक्शन करी, वीट की प्रोडक्शन कंप्लीट, अब क्या करेंगे, they retain a part of wheat, wheat का कुछ पार्ट अपनी फैमिली के कंजम्पशन के लिए रख लेंगे and sell the surplus wheat. जो सरप्लस प्रोडक्शन होगी वीट की उसको वो क्या कर देंगे, सेल कर देंगे। ठीक है, small farmers like Savita and Govind sons have little surplus wheat. अब हमने स्मॉल फार्मर्स के बारे में पढ़ा था, स्मॉल फार्मर्स के पास ये सरप्लस वीट क्यों नहीं होता, सरप्लस प्रोडक्शन क्यों नहीं होती जिसको वो सेल करके इनकम अर्न कर लें ताकि उन्हें बोरो ही ना करना पड़े मनी? क्योंकि स्मॉल फार्मर्स के पास स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड होते हैं। आपने देखा था लैंड एरिया palampur विलेजेस के फार्मर्स के बीच में किस तरीके से अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है, क्योंकि लार्ज फार्मर्स के पास तो लार्ज एरिया है ना कल्टीवेशन के लिए, ठीक है, लेकिन जो स्मॉल फार्मर्स हैं उनके पास स्मॉल एरिया है, स्मॉल एरिया है इस वजह से वो ज्यादा प्रोडक्शन कर नहीं पाते। वो क्योंकि ज्यादा प्रोडक्शन नहीं कर पाते तो जिसकी वजह से उनको ज्यादा इनकम भी नहीं होती, इतनी ही प्रोडक्शन हो पाती है कि वो अपनी फैमिली के लिए ही कंज्यूम कर लें। ठीक है, तो उनके पास कुछ सरप्लस बचता ही नहीं है तो वो सेल ही नहीं कर पाते। तो जो स्मॉल फार्मर्स हैं जो कि आपने प्रीवियस क्लासेस में एग्जाम्पल्स और केसेस में आपने पढ़े थे ये करेक्टर्स, जो कि क्या है, स्मॉल फार्मर्स हैं, उनके पास कम सरप्लस होता है क्योंकि उनकी जो टोटल प्रोडक्शन है वो ही स्मॉल है। और टोटल प्रोडक्शन स्मॉल क्यों है? क्योंकि स्मॉल प्लॉट ऑफ लैंड उन्हें गिवन है। ठीक है, उन्हें small plot of land allocate किए गए हैं सभी स्मॉल फार्मर्स को, क्योंकि लैंड एरिया स्मॉल फार्मर्स के लिए कम है लेकिन small farmers, number of small farmers तो बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से हर स्मॉल फार्मर को small plot of land allocate किया गया है कल्टीवेशन के लिए। तो उनकी जो टोटल प्रोडक्शन होती है वो भी कम होती है and from this a substantial share is kept for their own family needs, यानी कि इतना ही प्रोडक्शन वो कर पाते हैं कि वो उनकी फैमिली कंजम्पशन में ही सारा का सारा यूज हो जाता है, यानी कि कुछ भी सरप्लस उनके पास नहीं बचता जिसको वो आगे सेल कर सके। ठीक है, so it is the medium and large farmer who supply the wheat to the market. सिर्फ मीडियम और लार्ज स्केल फार्मर्स जो होते हैं जिनके पास लार्ज एरिया होता है अंडर कल्टीवेशन, जिनकी प्रोडक्शन लार्ज होती है, उन्हीं के पास सरप्लस वीट बचता है आफ्टर फैमिलीज कंजम्पशन। ठीक है, अब आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ये पिक्चर क्या है? इस पिक्चर में ये दिखाया गया है कि किस तरीके से जो लार्ज फार्मर्स होते हैं वो अपनी सरप्लस प्रोडक्शन को अपने फील्ड से, अपने खेतों से किस तरीके से ट्रेडर्स तक पहुंचाते हैं। आप ये देख रहे हो, ये एक तांगा वाला है, बुलक कार्ट लेके जा रहा है। इस बैलगाड़ी के थ्रू वो सारा सामान उसमें डालकर लेके जा रहा है, यानी कि जो सरप्लस प्रोडक्शन है वो लार्ज फार्मर्स इन सभी लोगों के द्वारा ट्रेडर्स के पास पहुंचाते हैं। ठीक है, In picture 1.1 you can see the bullock cart streaming into the market, each carry loads of wheat. और ये जितने भी बुलक कार्ट्स हैं ये क्या लेकर जा रहे हैं? सरप्लस वीट, जो कि लार्ज फार्मर्स इन पर इन पर स्टोर कर रहे हैं और फिर ट्रेडर्स तक पहुंचा रहे हैं अपने सरप्लस वीट को, क्योंकि वो सेल कर रहे हैं ना मार्केट में। The traders at the market buy the wheat. अब जो ट्रेडर्स होंगे मार्केट में, जो लार्ज फार्मर्स होंगे, वो इन बुलक कार्ट्स के थ्रू ट्रेडर्स तक अपना सरप्लस वीट पहुंचाएंगे और ट्रेडर्स क्या करेंगे, मार्केट में जो ट्रेडर्स हैं वो बाय कर लेंगे वीट को, परचेज कर लेंगे और फिर आगे शॉपकीपर्स को सेल करेंगे in towns and cities. Towns और सिटीज में वो आगे क्या करेंगे, जो शॉपकीपर्स होते हैं उनको सेल कर देंगे। ठीक है, समझ में आया आपको किस तरीके से जो लार्ज फार्मर्स होते हैं वो अपना सरप्लस वीट, सरप्लस वीट का मतलब समझ में आया क्या होता है, सरप्लस प्रोडक्शन, और वो सरप्लस प्रोडक्शन किस तरीके से बेची जाती है। अब बात आती है कि सरप्लस प्रोडक्शन से जो मनी मिलती है लार्ज फार्मर्स को, उसको वो कैसे यूज करते हैं। Tejpal Singh the large farmer has a surplus of 350 quintals of wheat. उसके पास कितना वीट सरप्लस में है, टोटल प्रोडक्शन हुई, उसमें से कंजम्पशन के लिए अलग रख लिया, जो रिमेनिंग बचा, देखो टोटल प्रोडक्शन उसमें से कंजम्पशन के लिए, फैमिली कंजम्पशन के लिए अलग से रख लिया, और जो रिमेनिंग प्रोडक्शन होती है वो क्या होती है, सरप्लस प्रोडक्शन। उस सरप्लस प्रोडक्शन को सेल किया जाता है मार्केट में। ठीक है, अब तेजपाल सिंह जो एक, जो कि एक लार्ज फार्मर है, अब लार्ज फार्मर है तो उसके पास सरप्लस वीट तो होगा ही, सरप्लस प्रोडक्शन तो होगी ही, तो वो उसके पास 350 quintals of wheat surplus production है, वो उसको क्या करेगा, सेल कर देगा सरप्लस वीट को, रायगंज और शाहपुर के मार्केट में सेल कर देगा और ज्यादा अर्निंग कमा लेगा। ठीक है, ज्यादा इनकम अर्न कर लेगा। समझ में आ रहा है आपको? अब वो बात आती है कि वो उस अर्निंग से करेगा क्या। जो लार्ज फार्मर्स होते हैं उनके पास हमने ये तो देख लिया कि सरप्लस प्रोडक्शन होती है, उसको वो सेल करके इनकम अर्न कर लेते हैं। अब उस इनकम से वो क्या करते हैं, अब देखो उसके पास बहुत सारी इनकम है, अब इनकम को वो किसी भी तरीके से यूज कर सकता है। देखो या तो वो बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा देगा, ठीक है, इनकम का कुछ पार्ट बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा देगा, और कुछ पार्ट क्या करेगा, स्मॉल फार्मर्स लाइक सविता, जिनके पास अपने लैंड्स नहीं होते, जिनके पास कैपिटल रिक्वायर्ड इन प्रोडक्शन नहीं होती, उन्हें क्या कर देगा, लैंड कर देगा, मींस उन्हें उधार पे देने के लिए यूज कर लेगा और ज्यादा इंटरेस्ट अर्न कर लेगा उनसे, ठीक है। और या फिर वो क्या करेगा, अपने नेक्स्ट सेशन की प्रोडक्शन के लिए, नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन के लिए जो वर्किंग कैपिटल चाहिए होती है उसके लिए वो अलग से रख लेगा, ठीक है। नेक्स्ट ईयर में जो वो प्रोडक्शन करेगा उसमें भी तो कैपिटल चाहिए होगी, पैसा चाहिए होगा, उसके लिए वो अलग रख लेगा। और या फिर वो क्या करेगा, अनदर ट्रैक्टर परचेज कर लेगा, या फिर कोई और चीज जो फार्मिंग के लिए चाहिए होती है, कोई भी इक्विपमेंट वो परचेज करके रख लेगा, ठीक है। या फिर मीन्स इस तरीके से वो अपनी, अगर वो ट्रैक्टर परचेज कर लेगा उस पैसे से तो वो अपनी फिक्स कैपिटल को बढ़ा लेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था बच्चों लास्ट क्लास में फिक्स कैपिटल क्या होती है। जब हम किसी ऐसी चीज को परचेज करने के लिए पैसा लगाते हैं जिसको हम नियर फ्यूचर में सेल नहीं करेंगे, जिसमें लगाया गया पैसा मुझे जल्दी से रिकवर नहीं होगा, तो उस पैसे को मैं क्या बोलती हूँ, फिक्स कैपिटल। जैसे कि मैं अपनी मशीन परचेज कर रही हूँ, वो मशीन मैं लंबे टाइम तक बिजनेस में यूज करूंगी, प्रोडक्शन में यूज करूंगी, उसको नियर फ्यूचर में सेल नहीं करूंगी, यानी कि मशीन में लगाया गया पैसा मेरा जल्दी से मुझे रिकवर नहीं होगा, मीन्स मुझे जल्दी से वो पैसा रिटर्न में नहीं मिलेगा ना, क्योंकि अगर मैं मशीन को सेल कर दूं तो वो पैसा मुझे रिकवर हो जाएगा, लेकिन मैं तो उसको सेल नहीं करूंगी ना, उसमें पैसा मैंने फिक्स कर दिया, तो इसीलिए उस पैसे को मैं क्या बोलूंगी, फिक्स कैपिटल, जिस पैसे से मैं वो मशीनरी परचेज कर रही हूँ, ठीक है। तो यानी कि अब वो अगर ट्रैक्टर परचेज कर लेगा तो उस ट्रैक्टर को फार्मिंग में लंबे टाइम तक यूज करेगा ना, तो उस ट्रैक्टर में जब वो पैसा लगा देगा तो उस पैसे को हम क्या बोलेंगे, फिक्स कैपिटल, ठीक है। या फिर हम कह सकते हैं कि नेक्स्ट सेशन की प्रोडक्शन के लिए working as a working capital उस पैसे को रख लेगा कि नेक्स्ट सेशन की प्रोडक्शन करनी है तो उसमें जो भी डे टू डे रिक्वायरमेंट होगी उनको मीट करने के लिए उस पैसे को अलग से रख लेगा, ठीक है। तो लार्ज फार्मर्स अपने सरप्लस वीट को सेल करने से जो भी इनकम कमाते हैं उसको वो किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं, चाहे वो बैंक में डिपॉजिट कराएं, चाहे वो स्मॉल फार्मर्स को लोन देने के लिए यूज करें, चाहे वो as a next next session के लिए as a working capital use करें नेक्स्ट प्रोडक्शन के लिए, और या फिर वो एज ए फिक्स कैपिटल अपने पैसे को यूज करें कोई भी फिक्स्ड चीज को परचेज करने के लिए, ठीक है। समझ में आ रही है आपको? अब इसमें यही बताया गया है कि तेजपाल सिंह की तरह मीडियम और अदर मीडियम और लार्ज फार्मर्स जो होते हैं वो भी क्या करते हैं, सरप्लस फार्म प्रोडक्ट्स को सेल कर देते हैं। सेल करने से जो इनकम होती है वो इसी तरीके से अलग अलग सोर्सेज में लगा देते हैं अपने पैसे को, ठीक है। समझ में आ गई? अब बच्चों आपने फार्मिंग एक्टिविटी के जितने भी कॉन्सेप्ट थे अब तक वो आपने सीख लिए। हमने क्या सीखा कि जो फार्मिंग एक्टिविटीज होती हैं उनमें चार फैक्टर प्रोडक्शन बेसिकली होते हैं, ठीक है। क्योंकि फार्मिंग क्या है, farming is a main production activity, ठीक है। क्योंकि उस palampur village की स्टोरी के बारे में हम पढ़ रहे हैं ना, तो उस विलेज के अंदर जो मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी होती है वो तो फार्मिंग ही होती है। तो फार्मिंग के थ्रू हमने सारे फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को हमने सीखा। सबसे पहले हमने लैंड के बारे में सीखा, फिर हमने लेबर के बारे में सीखा, फिर हमने कैपिटल के बारे में सीखा। जो ह्यूमन कैपिटल है वो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यानी कि हमने इन तीनों फैक्टर्स को वन बाय वन डिस्कस कर लिया डिटेल में। अब हम बात करते हैं कि कुछ अदर नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज भी होती है जो कि palampur village के फार्मर्स जो हैं, फार्मर्स देखो फार्मिंग एक्टिविटी तो हमने ये पढ़ा कि जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होती है, जो फार्मिंग से रिलेटेड होती है। अब non farming activities means other than agriculture, जो काम लोगों के द्वारा किए जाते हैं वो होती है नॉन फार्म एक्टिविटीज, जिसमें एग्रीकल्चर इंक्लूड नहीं होती। इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे? इसमें हम बेसिकली चार चीजों के बारे में पढ़ेंगे। डेयरी के बारे में पढ़ेंगे, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग, कि किस तरीके से palampur village के लोग स्मॉल स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग करके इनकम अर्न करते हैं। स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग के बाद हम पढ़ेंगे स्मॉल शॉप्स ओपन कर लेते हैं लोग और पैसा कमाते हैं। एंड then हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्ट के बारे में कि वहां पर लोग ट्रांसपोर्ट के मीडियम भी यूज करते हैं पैसा अर्न करने के लिए, ठीक है। तो बेसिकली हम नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज में इन चार टाइप के ऑक्यूपेशंस को पढ़ने वाले हैं जो वहां के लोगों के द्वारा अपनाए जाते हैं इनकम को कमाने के लिए अदर देन फार्मिंग, ठीक है। तो नॉन फार्म एक्टिविटीज क्या होती हैं? We have learned about farming as the main production activity in Palampur, क्योंकि palampur village के अंदर फार्मिंग मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी है तो फार्मिंग के थ्रू हमने सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बारे में पढ़ लिया। We shall now take a look at some of the non farming activities, non production. Non farming activities means, क्योंकि फार्मिंग मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी है तो non farming activities means non production activity के बारे में हम पढ़ेंगे। क्योंकि हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि जो जितने भी लोग रहते हैं palampur village के अंदर, जो एंटायर पॉपुलेशन है उसमें से 75% लोग जो हैं वो फार्मिंग में एंगेज होते हैं, फार्मिंग को एज ए मेन ऑक्यूपेशन की तरह यूज करते हैं। और जो रिमेनिंग 25% लोग हैं वो नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज में भी तो इन्वॉल्व है ना पैसा कमाने के लिए, ठीक है। तो फार्मिंग के लिए हमने डिटेल में पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज के बारे में, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों डेयरी से। डेयरी हमारी फर्स्ट नॉन फार्मिंग एक्टिविटी है। डेयरी मीन्स दूध से रिलेटेड, मिल्क से रिलेटेड जो बिजनेस होता है उसे डेयरी बोलते हैं। जैसे कि आप जहां से भी अपना दूध परचेज करते हो, आपके घर में डेली बेसिस पे मिल्क रिक्वायर्ड होता है, उस मिल्क को आप जिस प्लेस से लेके आते हो आप उसको डेयरी बोलते हो, ठीक है। क्योंकि डेयरी मीन्स वो प्लेस जहां पर मिल्क से रिलेटेड बिजनेस चलता है, ठीक है।
अब हम बात करते हैं डेयरी के बारे में। डेयरी का जो बिजनेस लोगों के द्वारा चलाया जाता है। Dairy is a common activity in families of Palampur. Palampur village, village के अंदर जो फैमिलीज हैं उनमें से बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डेयरी का भी बिजनेस करते हैं। इसमें वो क्या करते हैं, अपनी बफेलोज को फीड करते हैं on various kind of grass and other jowar and bajra that grow during the rainy season. Rainy season के अंदर जो ज्वार बाजरा ग्रो किया जाता है उससे अपनी बफेलोज को फीड करवाते हैं, और या फिर जो ग्रास, ग्रास मीन्स घास को, घास का भी यूज करते हैं अपनी बफेलोज को फीड करने के लिए, ठीक है। यानी कि बफेलोज क्या खाती हैं, ग्रास और ज्वार बाजरा, ठीक है, ये वो, अ, फीड की फॉर्म में लेती हैं। एंड then जो मिल्क जनरेट होता है इनसे, उस मिल्क को बेचा जाता है रायगंज के मार्केट में नियर बाय, और नियर बाय के जो लार्ज विलेजेस हैं उनमें सेल किए जाते हैं बफेलो जो भी मिल्क हमें प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। Two traders from Shahpur town have set up collection cum chilling centers at Raiganj from where the milk is transported to far away towns and cities. यानी कि एक पर्टिकुलर प्लेस बनाया जाता है जहां पर बफेलोज का मिल्क भेजा जाता है और वो, वो जो मिल्क होता है वो उस प्लेस से आगे टाउन्स और सिटीज में भेजा जाता है, ठीक है। समझ में आया आपको? अब हम देखते हैं, हम तीन फार्मर्स लेके चलेंगे, उन सभी फार्मर्स से रिलेटेड हम देखेंगे कि किस तरीके से जो प्रोडक्शन है उनकी, उनकी प्रोडक्शन से रिलेटेड जितनी एक्टिविटीज है ना उनके बारे में एक बार डिस्कस करते हैं। Each has grown wheat on his field though the production is different. देखो उनकी प्रोडक्शन डिफरेंट डिफरेंट होगी। अभी हम नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज पे आ गए, लेकिन ये जो हमारा एक एक्टिविटी है ये हमारी फार्मिंग एक्टिविटी से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी हमारी रिमेनिंग है, इसको हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद हमारा जो नॉन फार्मिंग एक्टिविटी का कॉन्सेप्ट है उसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। देखो थ्री फार्मर्स हैं, सबने ग्रो किया है वीट ऑन his field, भले ही प्रोडक्शन अलग-अलग है लेकिन कंजम्पशन सेम रहेगी, ठीक है। प्रोडक्शन इज डिफरेंट। तीन फार्मर का हम एग्जाम्पल लेके चलेंगे। तीन फार्मर्स ने जो भी प्रोडक्शन करी वो अलग-अलग होगी, वीट की ही प्रोडक्शन करेंगे, प्रोडक्शन भले ही अलग-अलग होगी लेकिन कंजम्पशन सेम होगी, ठीक है। The consumption of wheat by each farmer family is same. Production अलग, consumption same. The whole of the surplus wheat this year is used as capital for the next year's production. अब जितना भी सरप्लस वीट होगा, जैसे कि देखो ये जो कॉन्सेप्ट, ये जो एक्टिविटी हम कर रहे हैं ना बच्चों, ये हमारे इस टॉपिक से रिलेटेड है। Sale of surplus farm product से रिलेटेड ये एक्टिविटी है जो अभी हम डिस्कस करेंगे। एंड then अपनी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज जो होंगी, जो हम पढ़ रहे थे डेयरी के बाद जितनी भी रिमेनिंग होंगी वो हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। अभी हम इस एक्टिविटी को कंप्लीट कर लेते हैं एक बार। इसमें क्या है, तीन फार्मर्स होंगे, तीनों के द्वारा वीट प्रोड्यूस किया जाएगा। प्रोडक्शन तीनों की अलग अलग होगी लेकिन कंजम्पशन सेम होगी। सभी फार्मर्स का इस ईयर का जो सरप्लस वीट होगा वो नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन के लिए एज ए कैपिटल यूज किया जाएगा। इस ईयर का सरप्लस वीट को हम यूज करेंगे नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन में, मतलब सरप्लस वीट से जो भी इनकम होगी उसको नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन में यूज किया जाएगा। ऑल्सो सपोज, या फिर आप ये भी मानकर चल सकते हो कि production is twice the capital used in production. ठीक है, production is twice the capital used in production, की जो कैपिटल यूज की जाएगी प्रोडक्शन में, जो हमारी प्रोडक्शन जिसको हम सरप्लस प्रोडक्शन को सेल कर रहे हैं वो क्या होगी, ट्वाइस होगी, दोगुनी होगी the capital use in production. की जो हम कैपिटल यूज कर रहे हैं ना प्रोडक्शन में, देखो कैपिटल हमने जो लगाई उससे जो हमारा आउटपुट आया वो दुगना है, जितनी कैपिटल लगा रहे हैं उसका दुगना हमारा आउटपुट होगा। ठीक है, इसको हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखो फार्मर वन है, फर्स्ट फार्मर के द्वारा प्रोडक्शन ये की गई। देखो first year, second year and third year, देखो तीनों फार्मर से रिलेटेड हम कॉलम बनाएंगे एंड then उसको एनालाइज करके हम सॉल्यूशन निकालेंगे। फर्स्ट फार्मर की प्रोडक्शन है फर्स्ट ईयर की हंड्रेड, कंजम्पशन है फोर्टी, सरप्लस प्रोडक्शन हो गई सिक्सटी। सरप्लस प्रोडक्शन को हम नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल यूज कर रहे हैं। ठीक है, अब कैपिटल नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल हम उसको यूज करेंगे तो उसका जो ट्वाइस होगा वो यहां पर आ जाएगा हमारा नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन में। ठीक है, देखो जो सरप्लस प्रोडक्शन को सेल करने से जो हमारी कैपिटल है उस कैपिटल को जब हमने लगाया, हमने स्टार्टिंग में ही क्या पढ़ा कि जो हम कैपिटल लगाएंगे उसकी दुगनी हमें प्रोडक्शन मिलेगी। ठीक है, ये हमने नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल लगाया, जितनी हमने कैपिटल लगाई उसकी दुगनी प्रोडक्शन होगी नेक्स्ट ईयर में। नेक्स्ट ईयर में हमने साठ रुपए कैपिटल लगाई लेकिन हमें एक सौ बीस रुपए की प्रोडक्शन मिली। ठीक है, जितनी कैपिटल लगाई उसकी दुगनी हमें प्रोडक्शन मिले, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी की प्रोडक्शन, कंजम्पशन सेम रहेगी अलग अलग ईयर्स में, वन ट्वेंटी माइनस फोर्टी। क्यों ये चीज आपको क्या शो करेगी कि प्रोडक्शन जितनी ज्यादा होगी इनकम उतनी ज्यादा होगी। प्रोडक्शन ज्यादा, सरप्लस ज्यादा बचेगा क्योंकि कंजम्पशन तो कांस्टेंट रहेगी ना, कंजम्पशन तो सेम रहेगी। अब ये थोड़ी कि आपको आपके पास ज्यादा इनकम है तो आप ज्यादा खाने लग जाओगे, खाना तो आपने कांस्टेंट ही रखना है ना, अपना जो कंजम्पशन है वो तो फिक्स रहेगी, लेकिन ये है कि इनकम जितनी ज्यादा बढ़ेगी कंजम्पशन करने के बाद जो सरप्लस होगा वो ज्यादा बढ़ता जाएगा। ठीक है, अब हंड्रेड की प्रोडक्शन थी तो कंजम्पशन तो कांस्टेंट है, तो उस केस में सरप्लस मिला सिक्सटी।
ठीक है, इस सरप्लस को हमने नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल लगाया, उसका दुगना हमें नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन मिली। अब नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन बढ़ गई, पहले 100 थी अब 120 हो गई। नेक्स्ट ईयर की प्रोडक्शन बढ़ी, कंजम्पशन तो कांस्टेंट है, तो यानी कि सरप्लस जो है वो हमारा बढ़ गया, क्योंकि कंजम्पशन सेम है, प्रोडक्शन ज्यादा बढ़ेगी तो सरप्लस भी ज्यादा बढ़ेगा, यानी कि जो रिमेनिंग हमारा बचेगा after consumption, surplus means production minus consumption, production जितनी भी हुई उसमें से कंजम्पशन को लेस करने से जितना बचा वो हमारा सरप्लस है। प्रोडक्शन 100 से 120 हुई तो हमारा सरप्लस भी 60 से 80 हो गया, यानी कि इनकम ज्यादा बढ़ गई। तो इस सरप्लस को हम नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल यूज करेंगे, जितनी कैपिटल लगाएंगे उसका दुगना हमें प्रोडक्शन मिलेगी, यानी कि 160 हमारी अब प्रोडक्शन हो गई। इस प्रोडक्शन में से फिक्स्ड कंजम्पशन को हमने जब लेस किया तो हमारी कितनी हो गई, 120 हमारी सरप्लस हो गई। अब 120 सरप्लस को हमने नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल यूज कर लिया। समझ में आया आपको? अब हम सेकंड फार्मर की देखते हैं। सेकंड फार्मर ने फर्स्ट ईयर में अपनी प्रोडक्शन करी 80, कंजम्पशन लेस कर दी। सरप्लस क्या होता है? Production minus consumption. Production minus consumption हमारा कितना सरप्लस बचेगा? 40। इस सरप्लस को नेक्स्ट ईयर की कैपिटल की तरह यूज करेंगे। जितनी कैपिटल लगाएंगे नेक्स्ट ईयर में उसका दुगना हमें प्रोडक्शन मिलेगा। हमने यही डिस्कस किया था ना स्टार्टिंग में, यही कंडीशन लेके चली इस एक्टिविटी को करने के लिए कि जितनी प्रोडक्शन में लगाएंगे उसका दुगना हमें, मींस जितनी कैपिटल लगाएंगे प्रोडक्शन के लिए उसकी दुगनी प्रोडक्शन हमें मिलेगी। 40 कैपिटल लगाई, 80 हमें प्रोडक्शन मिली, ठीक है। 80 माइनस कंजम्पशन कांस्टेंट है 40। अब भी हमारा सरप्लस कांस्टेंट रहा तो जो कैपिटल है वो भी कांस्टेंट रही। अब कैपिटल का दुगना हमने लगाया 80, 80 लगाया, 40 कंजम्पशन, 40 सरप्लस और 40 ही नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल यूज करेंगे, ठीक है। तो अब आप क्या देख रहे हो कि जब प्रोडक्शन कांस्टेंट रहेगी तो कंजम्पशन भी कांस्टेंट रहेगी और हम कंजम्पशन तो वैसे ही कांस्टेंट है, तो यानी कि अगर प्रोडक्शन बढ़ाओगे तो हमारा सरप्लस भी बढ़ेगा, क्योंकि कंजम्पशन तो हमेशा कांस्टेंट है, कंजम्पशन कांस्टेंट है, प्रोडक्शन बढ़ाओगे तो हमारा जो सरप्लस है वो भी बढ़ेगा। प्रोडक्शन आप कांस्टेंट रख रहे हो, कंजम्पशन तो वैसे ही कांस्टेंट है, तो ऑब्वियसली हमारा सरप्लस भी कांस्टेंट रहेगा। अब हम एक थर्ड कॉन्सेप्ट और पढ़ते हैं जिसके अंदर प्रोडक्शन है फर्स्ट ईयर में थर्ड फार्मर की फर्स्ट ईयर की प्रोडक्शन है 60, कंजम्पशन 40 है, तो 20 सरप्लस हुआ और 20 ही हमने नेक्स्ट ईयर की कैपिटल के लिए यूज कर लिया, ठीक है। 60 माइनस 40, 20 और 20 ही नेक्स्ट ईयर में, क्योंकि हमने क्या कंडीशन ली थी कि जितनी प्रोडक्शन, जितना सरप्लस होगा सेम टू सेम सरप्लस को हम नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल यूज कर लेंगे, और नेक्स्ट ईयर में एज ए कैपिटल जितना भी सरप्लस यूज करेंगे जितनी कैपिटल नेक्स्ट ईयर के लिए लगाएंगे उसकी दुगनी हमें प्रोडक्शन मिलेगी, यानी कि प्रोडक्शन कितनी होगी नेक्स्ट ईयर की, 40। अब 40 में से कंजम्पशन भी फिक्स्ड है तो यानी कि सरप्लस हो गया हमारा जीरो, तो नेक्स्ट ईयर में भी जीरो कैपिटल लगेगी। अब जीरो कैपिटल लगेगी, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, अब हमारा सरप्लस जो है वो नेगेटिव में चला जाएगा और कैपिटल तो फिर हम क्या लगाएंगे नेक्स्ट ईयर में जब हमारा सरप्लस ही नहीं है कुछ तो, ठीक है। अब देखो बच्चों, अब आपने इन तीनों चीजों से क्या सीखा, ये जो आपको तीन टेबल्स गिवन है इनको आपने कंपेयर करना है। इन तीनों टेबल्स के अंदर जो वीट की प्रोडक्शन है उसको आपने कंपेयर करना है। कंपेयर करने पे आपको क्या पता चला कि कंजम्पशन हमारी हमेशा कांस्टेंट रहेगी, अगर हम अपनी प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो हमारी सरप्लस भी बढ़ेगी, ठीक है। 100 की हमने प्रोडक्शन ली तो हमारा सरप्लस था 60 का, सॉरी 40 का, लेकिन अगर हमने प्रोडक्शन को 100 से 120 किया तो हमारा सरप्लस भी बढ़ गया ना, क्योंकि कंजम्पशन तो कांस्टेंट है, ठीक है। पहला केस में हमें ये समझ आया। दूसरे केस में हमें ये समझ आया कि कंजम्पशन कांस्टेंट है, अगर सर, प्रोडक्शन कांस्टेंट रखोगे तो सरप्लस भी कांस्टेंट रहेगा। अब तीसरे केस में हमें ये पता चला कि प्रोडक्शन कंजम्पशन तो कांस्टेंट है, लेकिन प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं तो सरप्लस बढ़ेगा, लेकिन प्रोडक्शन को अगर कम करोगे तो सरप्लस भी कम हो जाएगा, ठीक है। इन तीनों चीजों से आपको ये समझ में आया। तीनों जो फार्मर्स ने अलग-अलग प्रोडक्शन करी उससे हमें ये कंक्लूजन निकला कि कंजम्पशन कांस्टेंट रहती है, प्रोडक्शन बढ़ेगी तो सरप्लस बढ़ेगा, प्रोडक्शन कांस्टेंट तो कंजम्पशन तो सरप्लस भी कांस्टेंट, और अगर प्रोडक्शन डाउन जाएगी तो हमारा सरप्लस भी डाउन जाएगा, ठीक है। समझ आया इतना। अब हमारा ये जो sale of surplus farm products वाली वाला जो कॉन्सेप्ट था उससे रिलेटेड हमने एक्टिविटी कर ली। अब इस एक्टिविटी को करने के बाद जो हमारी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज हैं उसमें हम डेयरी के बारे में पढ़ चुके हैं। जितनी भी रिमेनिंग नॉन फार्म एक्टिविटीज होंगी वो हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है बच्चों। उसके बाद हमारा सारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, देन हम एक्सरसाइजेस डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको अब तक का सारा टॉपिक समझ आ गया होगा, किस तरीके से फार्मर्स जो हैं वो सरप्लस फार्म प्रोडक्ट को सेल करके इनकम अर्न करते हैं, ये आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।